नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप लोगों को फिर से welcome करता हूं अपने चैनल YMW Solution में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप egg tray का Manufacturing Business कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। मैंने इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल जानकारी दिया, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स मैं नहीं चाहता कि आप लोग इस वीडियो की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस कर दें। और फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए, ताकि फ्रेंड्स जितने भी मेरे नए नए वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना लेट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि India में egg tray का काफ़ी ज़्यादा मार्केट पोटेंशियल हाई है। तो ऐसे मार्केट पोटेंशियल में अगर आप यहाँ पे egg tray manufacturing business start करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं ये आपके लिए मुनाफे वाला बिजनेस हो सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि अगर आप egg tray का Manufacturing Business स्टार्ट करते हैं तो आपको किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट रहने वाली है। फ्रेंड्स यहाँ पे जो सबसे पहला रिक्वायरमेंट है, आपको एरिया का रिक्वायरमेंट रहेगा जहाँ पे आप इस इंडस्ट्री को सेटअप कर सके। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पूरा मशीनरी और प्लांट सेटअप करने के लिए 1500 स्क्वायर फीट का एरिया लगेगा। इसके अलावा जो भी आपका आउटपुट प्रोडक्ट निकल के आएगा, यानी कि जो भी आपका egg tray बनेगा तो उसको सुखाने के लिए आपको यहाँ पे अलग से एरिया लगेगा। ये जो एरिया है टोटली डिपेंड करेगा कि आपका पर डे का कितना प्रोडक्शन हो रहा है। तो यहाँ पे आप हाफ एकड़ या एक एकड़ एरिया भी जो है आप इसके लिए कंसीडर कर सकते हैं। इसके बाद जो दूसरा रिक्वायरमेंट है आपको रॉ मटेरियल का रहने वाला है। यहाँ पे रॉ मटेरियल में जो है आपको वेस्ट पेपर लगेगा या वेस्ट corrugated box भी ले सकते हैं। इसके अलावा आप वेस्ट न्यूज़पेपर भी आप यूज़ कर सकते हैं। जितने भी पेपर से बनने वाले प्रोडक्ट है आप सभी का वेस्ट जो है यहाँ पे आप एज ए रॉ मटेरियल इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो अभी अगर हम लोग देखें कि मार्केट में रॉ मटेरियल वेस्ट पेपर कितना मिलेगा, तो फ्रेंड्स अभी के समय में बीस रुपये से लेके पच्चीस रुपया पर केजी जो है मार्केट रेट चल रहा है। यहाँ पे जो मैं आपको वेस्ट पेपर का रेट बता रहा हूँ ये अच्छे क्वालिटी का रेट बता रहा हूँ। यहाँ पे जो है आप कम प्राइस में भी जो है आप वेस्ट पेपर ले सकते हैं। अगर आप सस्ते रॉ मटेरियल से egg tray बनाएंगे तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं egg tray का क्वालिटी जो है काफ़ी ज़्यादा इन्फीरियर रहेगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पे अच्छे क्वालिटी का वेस्ट पेपर का प्राइस यहाँ पे आप लोगों को बताया है। ये प्राइस हो सकता है कि आपके लोकेशन में कुछ और हो, मेरे लोकेशन में कुछ और हो। तो यहाँ पे एक एवरेज बता दिया कि आपको बीस रुपये से लेके पच्चीस रुपये पर केजी वेस्ट पेपर आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा। क्लियर यहाँ तक। इसके बाद जो तीसरा रिक्वायरमेंट है, आप पूरी तरह से फाइनेंशियली साउंड होना चाहिए। फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोन के भरोसे ना रहें, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप गवर्नमेंट के स्कीम के अंतर्गत अगर आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं ये कुछ ज़्यादा समय ले लेता है, तीन महीना छः महीना भी समय ले लेता है। तो इसलिए सबसे पहले आप पूरी तरह से फाइनेंशियल साउंड रहें और तभी आप इस बिजनेस में एंटर करें। Then इसके बाद आपको यहाँ पे egg tray के मार्केट के बारे में अच्छी नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स आपको जब तक पता नहीं होगा कि आपके आउटपुट प्रोडक्ट का कौन कौन से लोग कंज्यूमर है, तब तक आप अपने प्रोडक्ट को मार्केट में सेल नहीं कर पाएंगे। इसलिए सबसे पहले आप अपने लोकल लेवल पे आइडेंटिफाई कीजिए कि आप कौन कौन से कंज्यूमर बन सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ही आप इस बिजनेस में एंटर कीजिए। तो अब हम लोग बात करेंगे कि आपको यहाँ पे कौन कौन से लाइसेंस लेने पड़ेंगे इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने बिजनेस को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। आप प्रोप्राइटरशिप भी आप रजिस्ट्रेशन करके यहाँ पे आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी भी आप फॉर्मेशन कर सकते हैं, बट यहाँ पे आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी फॉर्मेशन करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको ईयरली कंप्लायंसेस ज़्यादा करने पड़ेंगे।
तो यहाँ पे मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि यहाँ पे आप प्रोप्राइटरशिप फर्म आप ओपन करके जो है आप इस बिजनेस को स्टार्ट कीजिए। इसके अलावा आपको जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा, देन इसके बाद जो है आपको उद्यम रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, देन इसके बाद जो है आपको ट्रेड लाइसेंस लेना पड़ेगा। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से जो है एनओसी भी लेने पड़ते हैं। देन इसके बाद अगर आपको अपने ट्रेड मार्क से आउटपुट प्रोडक्ट को सेल करना है तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप ट्रेड मार्क रजिस्ट्रेशन भी आप करवा सकते हैं। और अगर आप इस बिजनेस को लोन लेके स्टार्ट करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ आपको एडिशनल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, जैसे यहाँ पे जो भी प्रोपाइटर होगा तो उसका पूरा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लगने वाला है। आईटीआर जो है आपका लास्ट थ्री इयर्स का लगेगा। देन इसके बाद जो है आपको बैंक स्टेटमेंट लास्ट सिक्स मंथ का सबमिट करना पड़ेगा। देन इसके बाद एक मेजर डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लगता है डीपीआर यानी कि डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, ये आपको सबमिट करना ही पड़ेगा अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो। मेनली यही सारे डॉक्यूमेंट जो है आपको रिक्वायरमेंट रहने वाले हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि आपको इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए कौन कौन से मशीन आपको परचेस करने पड़ेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे जो सबसे पहला मशीन आपको पेपर कटिंग मशीन लेना पड़ेगा। इसके बाद जो दूसरा मशीन है आपको यहाँ पे पल्प मेकिंग मशीन परचेस करना पड़ेगा। इसके बाद जो है एक स्टोरेज टैंक रहेगा जहाँ पे सैलरी को स्टोरेज किया जाएगा। देन इसके बाद यहाँ पे egg tray फॉर्मिंग मशीन आपको लेना पड़ेगा। इसके अलावा दो ऑप्शनल मशीन है। यहाँ पे जो ऑप्शनल मशीन है सबसे पहला यहाँ पे जो है ड्रायर है। अगर आपके एरिया में ज़्यादा धूप नहीं होता है, जैसे कि ठंडा का मौसम में जो है लोग ड्रायर यूज़ करते हैं प्रोडक्ट को सुखाने के लिए। इसके अलावा जो दूसरा मशीन है पैकेजिंग मशीन है। तो फ्रेंड्स ये दोनों ऑप्शनल है, तो पहले आप ऊपर के तीन मशीन को लेके जो है आप बिजनेस को स्टार्ट कीजिए, इसके बाद बाद में भी आप लास्ट के दो मशीन परचेस कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मशीन का टोटल प्राइस क्या लगेगा फ्रेंड्स, ये जो है मैं आपको इन्वेस्टमेंट के पोर्शन में बताने वाला हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने भी किसी कंपनी से कोटेशन मंगाया है कि आपको यहाँ पे मशीन का क्या प्राइस लगने वाला है। तो अब हम लोग बात करेंगे कि आपको इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए टोटल इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इन्वेस्टमेंट को पूरा बाइफरकेट कर बताया, तो आप लोग इन्वेस्टमेंट के पोर्शन को ध्यान से देखिए। यहाँ पे जो सबसे पहला इन्वेस्टमेंट है आपको प्लांट एंड मशीनरी के अगेंस्ट में आएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे एक फार्मिंग मशीन मैंने दो कंसिडर किया है, तो यहाँ पे अगर इन्वेस्टमेंट देखें मशीन के अगेंस्ट में तो आपको थर्टी फाइव लाख रुपीस आपको लगने वाला है। इसके बाद जो दूसरा इन्वेस्टमेंट है आपको रॉ मटेरियल परचेस करने में लगेगा। यहाँ पे जो रॉ मटेरियल का प्राइस है मैंने बीस रुपया पर केजी कंसिडर किया है। हो सकता है आपके एरिया में पच्चीस रुपया पर केजी भी हो, बट यहाँ पे मैंने एवरेज प्राइस बीस रुपया पर केजी कंसिडर किया है। तो इनिशियली जो है आपको दस टन रॉ मटेरियल परचेस करना पड़ेगा, तो इसके लिए जो है आपको दो लाख रुपया खर्च करने पड़ेंगे। इसके बाद जो तीसरा इन्वेस्टमेंट है, मैंने जो जो लाइसेंस बताया आपको इस इंडस्ट्री को स्टार्ट करने के लिए, तो आपको यहाँ पे लाइसेंस के अगेंस्ट में बीस से तीस हज़ार रुपये आपको खर्च हो जाएंगे। ठीक है, इसके बाद जो आपका लास्ट इन्वेस्टमेंट है एज ए वर्किंग कैपिटल आपका लगने वाला है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको वर्किंग कैपिटल दो से चार लाख रुपए आपको अपने पास रखना पड़ेगा ताकि आपका जो इंडस्ट्री है वो सही तरीके से चल सके। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर टोटल इन्वेस्टमेंट की बात करें तो आपको टोटल इन्वेस्टमेंट चालीस लाख रुपया आने वाला है अगर आप egg tray का Manufacturing Business स्टार्ट करना चाहते हैं तो। तो अब हम बात करेंगे प्रोडक्शन प्रोसेस की, यानी फ्रेंड्स की अगर आप यहाँ पे मशीन सेटअप करते हैं तो प्रोडक्शन प्रोसेस किस प्रकार से होगा।
फ्रेंड्स, सबसे पहले जितना भी रद्दी पेपर होता है, यानी कि जितना भी वेस्ट पेपर होता है, उसको आपको पेपर कटिंग मशीन में आपको डालना पड़ता है। पेपर कटिंग मशीन में क्या होता है, सारे पेपर को जो है टुकड़े टुकड़े में कन्वर्ट किया जाता है। फिर उस टुकड़े पेपर को जो है आपको पल्प मेकिंग मशीन में डाला जाता है। पल्प मेकिंग मशीन में जो है उसको सलरी फॉर्म में बनाया जाता है और उस सलरी को जो है स्टोरेज टैंक में स्टोर किया जाता है। फिर स्टोरेज टैंक से जो है सलरी को पाइप के थ्रू जो है एग फॉर्मिंग मशीन तक पहुंचाया जाता है, जहां पे Egg tray का फॉर्मेशन होता है। जब Egg tray का फॉर्मेशन होता है तो उसके बाद उसको निकाल के ट्रॉली में रखा जाता है और ट्रॉली में रख के जो है उसको धूप में सुखाया जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं जो वीडियो चल रहा है। ठीक है, तो आप भी अपने इंडस्ट्री में इसी प्रकार से Egg tray का प्रोडक्शन करेंगे। तो यहाँ पे अब सबसे बड़ा क्वेश्चन कि सर इतना ह्यूज अमाउंट इन्वेस्टमेंट करने के बाद इस बिजनेस से हम लोग कितना प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रॉफिट को पूरा डिटेल में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे कि आपको Egg tray फॉर्मेशन करने का कितना मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आता है। तो अगर आप Egg tray का मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो फ्रेंड्स आपको एक रुपये अस्सी पैसे से लेकर दो रुपये आपका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आने वाला, और आप इसी Egg tray को मार्केट में जो है आप ढाई रुपये से लेकर तीन या साढ़े तीन रुपये तक जो है आप सेल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो मैं प्राइस बता रहा हूँ आपको मैन्युफैक्चरिंग का और सेलिंग का, ये टोटली डिपेंड करता है आपके Egg tray के क्वालिटी पे, क्योंकि फ्रेंड्स बहुत सारे मार्केट में घटिया क्वालिटी के भी ट्रे देखने को मिल जाएंगे जो कि आपको बहुत सस्ते में मिल जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे बहुत जगह पे ट्रे जो है हाई क्वालिटी के भी देखने को मिलते हैं, जिसका Egg tray का प्राइस जो है आपको साढ़े तीन रुपये पड़ता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर मार्केट कॉस्ट की बात करें तो आप मार्केट में जाएंगे तो एक बंडल जो है आपको साढ़े तीन सौ रुपये का मिलता है। एक बंडल में जो है हंड्रेड पीस होता है। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, एक बंडल में हंड्रेड पीस होता है। तो उस एक बंडल को परचेस करने जाएंगे तो आपको साढ़े तीन सौ रुपये का कॉस्ट लगता है। यहाँ पे अगर हम लोग Egg tray के एवरेज प्रॉफिट की बात करें तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे अस्सी पैसा आप कंसिडर करके चल सकते हैं। तो यहाँ पे आपके पास में दो मशीन है, तो आप दो मशीन से पूरे दिन भर में अगर आप दस हज़ार Egg tray का प्रोडक्शन करते हैं तो फ्रेंड्स आपका पर डे का जो प्रॉफिट है आठ हज़ार रुपया होने वाला है। तो यहाँ पे अगर आप पूरे महीने का कैलकुलेट करें तो फ्रेंड्स आप पूरे महीने में दो लाख चालीस हज़ार रुपया जो है ग्रॉस प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कहीं ना कहीं ये बिजनेस जो है प्रॉफिटेबल बिजनेस है। तो अगर आप भी Egg tray का बिजनेस अगर आप करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स अगर आप लोग को नहीं जानकारी है कि मशीन कहाँ से परचेस करें तो फ्रेंड्स इसके लिए आप लोग मेरे Instagram पे आइए और वहाँ पे फॉलो कीजिए, मैसेज कीजिए, मैं डेफिनेटली आपको जो है मशीन सेलर का नंबर प्रोवाइड करूँगा। बहुत सारे सेलर जो है आपको India मार्ट पे भी देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारे पंजाब से, हरियाणा से, दिल्ली के, यूपी से भी बहुत सारे जो है मशीन सेलर अवेलेबल है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं यही बताना चाहता हूँ कि अगर आप इस इंडस्ट्री को स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपके नियर बाई में या किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में कोई इंडस्ट्री ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तो फ्रेंड्स आप उस इंडस्ट्री में जाकर पहले विजिट कीजिए, प्रॉफिट के बारे में जानकारी लीजिए, रॉ मटेरियल आपको कहाँ से मिलेगा, इसके बाद आप Egg tray कहाँ मार्केट में सेल कर पाएंगे, ये सारी की जानकारी आप पहले इकट्ठा कर ले, इसके बाद ही आप इस बिजनेस को स्टार्ट कीजिए। तो फ्रेंड्स अब हम लोग बात करेंगे मार्केटिंग के बारे में, क्योंकि फ्रेंड्स हर एक बिजनेस का सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है मार्केटिंग। बिजनेस स्टार्ट करने के लिए बहुत लोग कर देते हैं बट अपने प्रोडक्ट को सही कस्टमर को वो सेल नहीं कर पाते। तो फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना डिजिटल प्रेजेंस बनाइए, पहले Website बनाइए, सोशल प्रेजेंस में आप Facebook Instagram पे जो है आप अपना अकाउंट क्रिएट कीजिए और वहाँ पे डिजिटल एड्स चलाइए। तो वहाँ पे आप टारगेट ऑडियंस करके जो है आप डिजिटल ऐड चलाइए, डेफिनेटली जो है आपका प्रोडक्ट जो है सही ऑडियंस तक पहुंचेगा, ठीक है। इसके बाद बी टू बी प्लेटफॉर्म पे जो है आप एज ए मैन्युफैक्चर जो है आप रजिस्टर कीजिए और वहाँ पे भी जो है आपको अच्छे खासे आपको ऑर्डर मिल जाते हैं। इसके अलावा आप अपने लोकल लेवल पे जो है आप कंज्यूमर सर्च कीजिए कि कहाँ कहाँ आप अपने प्रोडक्ट को कंज्यूम कर सकते हैं। तो आपको पता है कि egg tray आप कहाँ सेल कर सकते हैं, तो पहले आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि लोकल लेवल पर कितने पोल्ट्री फार्म है। तो पोल्ट्री फार्म को भी जो है आप अप्रोच कीजिए, वो आपका egg tray जो है परचेस करेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पे मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि पहले आप मार्केट सर्वे कीजिए और लोकल लेवल पे और जो भी दूसरे डिस्ट्रिक्ट या आप पूरे स्टेट भर में जो है आप अपने कंज्यूमर को सर्च कीजिए कि egg tray का कौन कौन से लोग कंज्यूमर है। जब आपको ये आइडेंटिफाई हो जाएगा तो डेफिनेटली फ्रेंड्स आप इस बिजनेस में सक्सेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि मैं इस वीडियो के माध्यम से जो है आपको egg tray manufacturing business आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दे सका। और इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन तो मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। और फ्रेंड वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए ताकि फ्रेंड जिन लोगों को नहीं जानकारी उन लोगों को जानकारी हो सके। बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।